हेलो नमस्कार। एक प्रश्न आपको बहुत ज्यादा परेशान करता होगा और उसी प्रश्न का जवाब मैं आपको देने के लिए आया हूं। मैं हूं राज राणा और आप सब हैं मेरे सुपर स्टूडेंट। कि सर मैं बिहार शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहा हूं और बहुत दिनों से मैं इस इंतजार में हूं कि बिहार में मैं भी एक टीचर बन जाऊं और मैं दोनों के लिए एलिजिबल हूं। मैं 6 से 8 उसका भी एग्जाम दे सकता हूं और मैं 9 और 10 टीजीटी का भी एग्जाम दे सकता हूं और दोनों में ही मैं एसएसटी का टीचर बनना चाहता हूं, मैं उसी का अभ्यर्थी हूं और मैं टीचर भी बनना चाहता हूं। तो क्या इन दोनों की तैयारी एक साथ हो सकती है या मुझे याद रखना पड़ेगा 6 से लेकर 8 की तैयारी मुझे अलग करनी पड़ेगी और 9 से 10 की तैयारी मुझे अलग करनी पड़ेगी? दोनों के सिलेबस में क्या अंतर है? क्या दोनों को एक साथ तैयार किया जा सकता है? एक और प्रश्न जो आपको परेशान करता है वो ये है कि सर एसएसटी करने के बाद क्या जीएस की भी अलग से तैयारी करनी पड़ेगी? तो आइए उन सारे प्रश्नों के जवाब मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। सबसे पहले तो आपको याद रखना है कि मैं थोड़ा सा सिलेबस बता दूं कि 6 से 8, ठीक है ना, ये 6 से 8 इसको मिनी टीजीटी भी कहते हैं अगर आप देखें, है ना। तो इसके लिए एलिजिबिलिटी क्या है कि आपने सीटेट का पेपर नंबर जो सेकंड है ना वो क्वालिफाई किया हो, ठीक है, ये तो आपको पता है ना। और जो 9 से लेकर 10 जो टीजीटी है उसके लिए जो आपकी लिए क्वालिफिकेशन है कि आपने एस टेट जो अभी एस टेट हुआ था ना वो आपने पेपर नंबर फर्स्ट यानी उसमें जो पेपर फर्स्ट था वो क्वालिफाई किया हो, ठीक है, तब आप यहां पर फॉर्म भर सकते हो और आप उस नौकरी के लिए एलिजिबल हो। आगे जाके देखें, मैं यहां पर आपको लिए बता रहा हूं कि अगर कोई एसएसटी का टीचर बनना चाहता है उसके लिए है सारी चीजें जो मैं आपको बताना चाहता हूं। तो देखिए अगर हम सिलेबस देखें तो 6 से 8 के लिए जो सिलेबस है, जो अब तक बिहार का पैटर्न है, क्योंकि ये पहली बार भर्ती होंगी इस तरह से, तो अभी इसका सिलेबस तो आउट नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी इसका सिलेबस ये आना है कि 6, 7 और 8 ये तीन क्लास की जो एनसीईआरटी है, हम इसको साथ साथ जोड़कर एससीईआरटी भी बता देंगे, एससीईआरटी है, इन बुक से आपके 80 नंबर पूछे आएंगे, ठीक है। और उसके अलावा जो 40 नंबर होंगे, ठीक है, जो यहाँ पे 40 होंगे आ, क्योंकि 120 का पेपर होता है, उसमें आपकी आएगी जीएस, जीके, ठीक है, ये आएगा आपको जनरली। तो ये है, ठीक है, ये इसका सिलेबस है। 9 और 10 इसके अगर हम सिलेबस की बात करें तो चलिए ये भी सिलेबस देख लो। इसमें क्या है, 9 और 10th की बुक आएंगी इसमें, कौन सी, एनसीईआरटी, यानी जो क्वेश्चन होंगे।
जो 80 क्वेश्चन होंगे वो 9th और 10th की बुक से 80 क्वेश्चन होंगे, है ना। इसके अलावा क्या होंगे, 40 जो क्वेश्चन होंगे वो जीएस और जीके से होंगे, है ना, ये आपको पता है ना। अब इसमें एक चीज और याद रखना कि इनसे जो प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे तो क्या केवल 6 से लेकर 8 तक की किताबों से ही आएंगे 80 प्रश्न, ठीक है। क्या आपके 9 और 10 की किताबों से ही केवल प्रश्न आएंगे? ऐसा नहीं है। ये कहा गया है कि आपकी जो न्यूनतम क्वालिफिकेशन है, जैसे ग्रेजुएशन, तो आपके क्वेश्चन का जो स्तर है ना वो ग्रेजुएशन लेवल का होगा। यानी 6 से 6 7 8 की केवल किताब पढ़ने से आप सारे 80 क्वेश्चन नहीं कर पाएंगे, आपको लेवल बढ़ाना पड़ेगा। जैसे इंडिया पढ़ रहे हो तो इंडिया को आपको थोड़ा सा अच्छी स्टैंडर्ड से पढ़ना होगा। आप अगर पृथ्वी की गतियां पढ़ रहे हो तो फिर उसका स्टैंडर्ड आपका ग्रेजुएशन लेवल का होना चाहिए। अगर आप वनस्पतियां पढ़ रहे हो 6 से 8 7 8 की किताबों में तो उसका लेवल ग्रेजुएशन लेवल तक होना चाहिए। तो आप 6 से 8, 6 7 8 की किताबों से सब 80 प्रश्नों को सॉल्व नहीं कर पाओगे। इसके लिए आपको 9th और 10th की भी एनसीईआरटी पढ़नी पड़ेगी। इसके अलावा आपको इलेवन ट्वेल्थ की एनसीईआरटी भी थोड़ी बहुत पढ़नी पड़ेगी, क्योंकि इसका लेवल इसी तरह से दे रखा है। जैसे आ, आपको पता है कि 9th में भारत से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन दे, कुछ चैप्टर दे रखे हैं। पहला चैप्टर ही है ज्योग्राफी का, और उससे पहले अगर आप इसमें चैप्टर में देखोगे 6 से 8 में तो उसमें भी इंडिया दे रखा है। तो उसका लेवल हाई हो जाएगा। तो पहले 9 की किताब पढ़ोगे, फिर 10 की पढ़ोगे, फिर 11 की, 12 की, और ग्रेजुएशन लेवल। यानी अब आपको इसके अलावा भी कुछ किताबें होती हैं जो मार्केट में होती हैं या जो बीपीएससी जिनसे सवाल पूछता है, जिसमें सब कुछ लिखा होता है, उनसे भी आपसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं, क्योंकि लेवल हाई रखना है। समझ में आ गया नहीं? अब याद रखना, तो आप अगर 6 से 8 की तैयारी कर रहे हैं तो आपको 6 7 8 की किताब तो पढ़नी ही पढ़नी चाहिए। अगर आपको 9 10 की किताब भी अगर आपको मिल जाए साथ साथ पढ़ने के लिए तो उनको पढ़ें। अगर कहीं पर आपको 11 और 12, ठीक है, इनसे भी प्रश्न कराए जा रहे हैं तो उन प्रश्नों को भी आप निश्चित रूप से करें, क्योंकि प्रश्नों का लेवल हाई रहने वाला है, ये आपको ध्यान रखना। लेवल आपको ग्रेजुएशन लेवल का मतलब होता है कि हर एक कॉन्सेप्ट पे आपको बहुत ही अच्छी पकड़ होनी चाहिए, बेहतरीन पकड़। कहीं अगर जेट स्ट्रीम आ जाए तो जेट स्ट्रीम के बारे में आपको फिर बिल्कुल गहराई से पता होना चाहिए ग्रेजुएशन लेवल तक कितने प्रकार की जेट स्ट्रीम होती हैं, जेट स्ट्रीम का हमारी आ, जो जो हमारा मानसून है उस पर क्या इंपैक्ट पड़ता है, क्या प्रभाव पड़ता है, ये तक आपको पता होना चाहिए, ठीक है। इसी तरह से इतिहास में जब भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन जब आप पढ़ोगे तो फिर आपको भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में ये नहीं कह सकते कि ये तो हमारे सिलेबस में ही नहीं था। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन आपसे पूरा पूछा जाएगा।
विश्व इतिहास से भी आपसे प्रश्न पूछ सकता है, जैसे हिटलर वाले, हिटलर का उदय है, मुसोलिनी का उदय है, ये भी आपको कहाँ मिलेगा, ग्यारह बारह किताबों में मिलेगा ना, ग्रेजुएशन लेवल तक आ जाएगा। तो अगर आप छह से आठ के शिक्षक बनना चाहते हैं और एक बार में ही सिलेक्शन लेना चाहते हैं तो छह सात आठ की किताबों को तो घोट के पी जाओ, ये तो पीना ही है। नौ और दस से उससे रिलेटिव चीजों को जरूर पढ़ना है। अगर छह से सात की किताबों में वनस्पति है और नौ दस में भी वनस्पति है तो नौ दस की वनस्पति भी पढ़नी है आपको। इस प्रकार से आप केवल ये न सोचें कि इन्हीं किताबों से अस्सी क्वेश्चन आएंगे, अलग किताबों से भी आएंगे। लेकिन अगर आपने ट्वेल्थ तक की किताब एसएसटी की पढ़ ली अच्छे से तो फिर आपको जीएस पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ये मैं आपको बता रहा हूं। आप करंट अफेयर्स पढ़ लें और थोड़ी साइंस पढ़ लें, ठीक है, और मैथ रीजनिंग तो आप पढ़ते हो, लेकिन जीएस वाले जो सवाल आएंगे जैसे ज्योग्राफी के, पॉलिटी के, इंडियन नेशनल मूवमेंट के, वो सवाल आपको नहीं पढ़ने पड़ेंगे अगर आपने एसएसटी कर ली है तो अच्छे से। तो ये छह से आठ वालों के लिए है, वो आपको ध्यान रखना। अब आ जाएं नाइन टेंथ वाले, जो इनके भी कंफ्यूजन बहुत ज्यादा है कि सर हम क्या पढ़ें। तो नाइन टेंथ की किताबों को पढ़ोगे तो क्या आपको लगता है कि बिना छह सात आठ की किताब पढ़े आप नाइन टेंथ की किताब को समझ पाओगे? नहीं। तो पहले आपको छह सात आठ की किताब पढ़नी पड़ेगी और फिर नाइन टेंथ की भी पढ़नी पड़ेगी, क्योंकि आपका भी लेवल ग्रेजुएशन लेवल तक रहना है तो आपको भी ग्यारह बारह की किताब और टॉपिक की जो पकड़ है वो ग्रेजुएशन लेवल तक रहेगी। इस पेपर में और इसके पेपर में बहुत ज्यादा अंतर नहीं रहना है, इसलिए आपको टोटलिटी के साथ तैयारी करनी है। संपूर्ण ज्ञान, संपूर्ण भूगोल, संपूर्ण इतिहास, संपूर्ण इकोनॉमी, ठीक है, याद रखना ये सारी चीजें आपको अच्छे से पढ़नी है। और संपूर्ण इतिहास संपूर्णता के साथ जो भी टॉपिक दे रखे हैं, ठीक है, कोई भी किताब आप लूसेंट उठाते हो या कोई उठाते हो उसमें सब में टॉपिक दे रखे होते हैं, हर एक टॉपिक को छूना है, ठीक है, और उसको छूते में अपनी किताबों को भी सॉल्व करना है, ठीक है। स्पेशल जो क्वेश्चन आएंगे, जैसे कई किताबों से भी क्वेश्चन आएंगे, ऐसा नहीं कि इससे क्वेश्चन नहीं आएंगे, लेकिन सिर्फ इससे प्रश्न नहीं आएंगे। और अगर आपने भी ये छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह की किताब अगर आपने पढ़ ली अच्छे से, तो फिर क्या आपको लगता है कि चालीस यानी आपको जीएस जी के पढ़ने की जरूरत पड़ेगी? नहीं। तो आप आपको अपना फोकस थोड़ा सा केवल साइंस के क्वेश्चन के लिए रखना है, जी के जीएस में जो साइंस आती है वो रखना है, और इसके अलावा मैथ रीजनिंग के लिए वो हो जाएगा। अब आपको जीएस का और एसएसटी के लिए कोई टेंशन नहीं होना चाहिए। इसका मतलब है कि इन दोनों की तैयारी हम साथ-साथ कर सकते हैं। अगर आप छह से आठ की भी तैयारी कर रहे हैं, नौ सौ दस की भी तैयारी कर रहे हैं, तो आप साथ-साथ तैयारी कर सकते हैं। एक और चीज है, अगर आपकी एलिजिबिलिटी ये भी है कि अगर आपने एस टेट का, ठीक है, पेपर नंबर सेकंड किया है, पेपर नंबर सेकंड निकाला है, और आप पीजीटी में भी फॉर्म भर रहे हैं, और पीजीटी में आपके पास क्या है, जियोग्राफी है।
ठीक है, अगर ज्योग्राफी है तो वो ज्योग्राफी जो आप पूरी पढ़ रहे हो तो वो आपके लिए, ठीक है, छह से आठ में भी मदद करेगी, नौ से दस में भी मदद करेगी, ये भी आप याद रखना। तो अगर आपको पास एसएसटी में ये कर रहे हो और आप ये ज्योग्राफी पढ़ रहे हो तो फिर ये ज्योग्राफी पढ़ो, फिर इनकी ज्योग्राफी आपको पढ़ने की ज्यादा जरूरत नहीं पड़ेगी, है ना। तो ये भी आपको अच्छे से याद रखना है। और आपको जीएस जीके के लिए, क्योंकि इसके क्वेश्चन अच्छे होंगे, तो आपको छह से छह की किताब भी पढ़नी पड़ेगी, सात की, आठ की, नौ की, दस की, ग्यारह, बारह की सारी किताब पढ़नी पड़ेगी। और इसका जो लेवल होगा वो पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल होगा, ठीक है नहीं। इसमें अलग से जब सेपरेट सब्जेक्ट आप पढ़ोगे तो सब्जेक्ट सेपरेट सब्जेक्ट में कुछ थिंकर वगैरह इसमें भी पढ़ाए जाते हैं, तो वो थिंकर वगैरह अलग से आपको पढ़ने पड़ते हैं, बस ये ज्योग्राफी में याद रखना, ठीक है। तो लेकिन अगर आपने छह से आठ और नौ से दस की एसएसटी तैयार कर रहे हो तो अगर आपके पास हिस्ट्री है तो हिस्ट्री बहुत सारी आपकी फिफ्टी परसेंट, मैं कह रहा हूँ कि लगभग सेवेंटी परसेंट या सेवेंटी परसेंट अगर आप ये तैयारी करते हो, सेवेंटी परसेंट ज्योग्राफी आपकी पीजीटी की तैयार हो जाती है। अगर आप इसकी तैयारी करते हो तो सेवेंटी परसेंट आपका हिस्ट्री तैयार हो जाता है, सेवेंटी परसेंट आपकी पॉलिटी तैयार हो जाती है, और सेवेंटी परसेंट आपका लगभग लगभग आपका क्या होगा, इकोनॉमी भी तैयार हो जाएगी इनको पढ़ने के बाद। तो पीजीटी में भी ये काफी फायदा करने वाले हैं। तो यही इंफॉर्मेशन थी, तो आप कोई भी दिक्कत का सामना न करें और आराम से अगर आप तैयारी कर रहे हो छह से आठ, ठीक है, नौ से दस और छह से आठ, नौ से दस, तो इनकी साथ साथ तैयारी करें, एक जैसी तैयारी होगी, ज्यादा तैयारी में अंतर नहीं आएगा, है ना। तो ये आपको इन्फॉर्मेशन कैसी लगी ये जरूर बताएं। अगर आपको कोई और इन्फॉर्मेशन चाहिए और आपको समझ में नहीं आता तो आप मुझे जरूर कमेंट बॉक्स में जाके बता दीजिए। जय हिंद। मेरा नाम है राज राणा और मुझे आप ज्वाइन कर सकते हैं एसएसटी विद राज राणा पर। नमस्कार।